हेलो प्रेंट्स वेलकम बैक मैं एनधर ब्लॉग आज हम एक्स्प्लोर करने वाले हैं तीपु सुल्तान समर फैले जो की बैंगलोर में है पहले हम लोग बात कर लेते कि हम नहांपे कैसे पहुंस सकते हैं आप आप ओटो से,कब से,्टू वीलर,फोड़ वीलर किसी से भी आ सकते हैं और अगर आप मैटो से आना चाहते हैं तो नियरेस्टी आपको क्यार० पूरम का मैटो स्टेंड मिल जाएगा तो आप अहांसे भ 20 रुपीज देना होगा और फोर बीलर का आपको 50 रुपीज पार्किंग चार्च पे करना होगा आप जब यहाँ पे आएंगे तो आपको ओनलाइन टिकर्टी लेना पड़ेगा तो यह बार कोड है आप यहाँ से स्केन करके आप रेपसाइट पर जाके अपना सारा डिटेल फिल कर सकते हैं कि आपका नाम क्या है आप कितने लोग आये हुए हैं आपका इसमें एक आपका आ रेजिस्ट्रेशन हो जाता है तो आपको गार्ड को दिखाना वो स्केन करेंगे उससे उनके पास डिटेल आ जाएगी तो वो आपको अंदर जाने की परमीशन दे देगे यहाँ पर आपको ओनलाइन ही टिकट लेना होगा यहाँ आप ओफलाइन टिकट की वेवस्ता नहीं है तो चलिए अब हम अंदर की और चलते हैं अंदर प्रविश करते ही आपको दोनों साइड गार्डन देखने को मिलेगा तो आप गार्डन में भी जाके थोड़े देर रेस्ट कर सकते हैं बैठ सकते हैं अपनी फैमली के साथ थोड़े देर इंजॉय कर सकते हैं पैलिस के दूसरे साइड भी आपको गार्डन देखने को मिलेगा तो आप वहाँ भी जाके बैठ सकते हैं कुछ खा सकते हैं बड़ वहाँ पर इस बात का ध्यान रखेगा कि कोई भी गंदगी ना फैलाएं जो भी आप खा रहें उसका जो रैपर हो रहा है उसको डेस्ट वी आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने अच्छे से मैंटें किया गया हुआ है कि आप साफती का भी ध्यान रखा गया हुआ है अगर आप यह पैलेस वीजट में सकते हैं तो इसकी मॆइप कर लेते हैं इसका टाइमींग में 8.30 पे open हो जाता है और evening में 5.30 पे close हो जाता है अगर आप इस palace में आते हैं और आप इसकी history जानना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारे guide भी मिल जाएंगे तो आप उनसे भी संपर्क कर सकते हैं और उनसे भी पूरे history जान सकते हैं इस palace के बारे में तो चलिए अब हम लोग first floor पे चलते हैं क्योंकि ground floor में भी कुछ कान चल रहा था तो वहाँ पे बंद कर दिया गया नहीं तो brown floor में museum है तो आप museum में भी enjoy कर सकते हैं इपु सुल्तान पैरिस का निर्माद नवाव हैदर अली खान ने 1781 में बनाना चालू किया था और ये बनके ready हो गया था 1791 में लगवर इसे बनने में 10 येर का टाइम लगा था आप जो ये किला देख रहे हैं ये पूरे pure लकडी से बना हुआ है ना कि इसमें सीमेंट रेट इसी भी चीज का यूज हुआ है ये पूरा लकडियों से ही बनाया गया हुआ है ये जो आप सेंटर में देख रहे हैं ये दिवानी खास है यहाँ पर तैपू सुल्तान का दर्बार लगता था जो कि जनताओं के लिए रहता था उनकी समस्या को जानने के लिए रहता था और उसके समधान के लिए यहाँ पर दर्बार लगाया जाता था यहां आपको पूरे साइड ओपन ही दिखेगा छोटे-छोटे बालकनी दिखेंगे और यह हर जगे से हवादार बनाया गया हुआ है जो कि बहुत ही अच्छा है बनाया गया हुआ है इसका स्ट्रक्चर जो दिया गया बहुत ही प्यारे स्ट्रक्चर है इस पैलेस में उपर साइट उफ चार रूम थे जो कि अभी बंद कर दिया गया हुआ है तो हम लोग भी वहाँ जा नहीं पाए थे आप यहां देख सकते हैं कितने साल पुराना लकडी का पुरब बना हुआ पैलेस है बट फिर भी आज भी बहुत अच्छे से ये मेंटे ने खराब नहीं हुआ है बहुत जगे खराब हो गया है क्योंकि इसकी मरमत नहीं साइद हो पारी अच्छे से इस वज़े से कहीं कहीं खराब हो गया वरना देखा जाये तो यह पैलेस आज भी बहुत खुबसूरत लगता है अगर आप हिस्टोरीकल लवर हो तो यह प्लेस आपके लिए बहुत ही अच्छा है यहाँ पर विज़ट करने के लिए बट यहाँ पर वैसा ज़्यादा कुछ है नहीं आप पन टाइम आके यहाँ बीज़ट कर सकते हैं देख सकते हैं कि यह पैलेस कैसा बना था आज भी कैसा दिखता है और इसकी history के बारे में आप जान सकते हैं यहाँ पर आपको board भी दिख जाएंगे जहाँ पर फुरा history के बारे में लिखा हुआ है आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं तो चलिए अब हम इसके back side चलते हैं तो back side जाने से पहले आप इसके side portion भी देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी पूरा बंद कर दिया गया आप यहाँ पर enter नहीं कर सकते हैं बस आप दूर से देख सकते हैं कि यहाँ पर कैसा कैसा क्या रखा हुआ है लकडियां देख सकते हैं किस टाइप की लकडियों का use किया गया हुआ है क्योंकि कहीं गए पर लकडियां नीचे रखी हुई थी तो वो सब आप देख सकते हैं और बहुत जगे जो गेट है वो सब बंध है आपको अंदर जाने की परमेशन नहीं है यहाँ पर सिफ आपको फ्रंट और बैक साइड ही आप ऊपर क्यों जा सकते हैं अदर्वा इस जगह स्टोर करने का शौक है तो हमारे चैनल में आपको और भी बहुत सारी वीडियो देखने को मिल जाएगी और अगर आपको और भी कहीं घूमना है उसकी इंफोर्मीशन चाहते हैं तो हमारे चैनल में विजिट करना ना बूले अब हम आ गए इस पैलेस के बैक साइड में तो यहाँ पर सिटिल एरिया भी आपको मिल जाएगा बैठने के लिए अगर आप ठक गए हैं तो और यहाँ से भी आप उपर के और जा सकते हैं बैक साइड में भी आप फोटो क्लिक करवा सकते हैं यहाँ भी बहुत अच्छा फोटो आता है और अगर आप यहाँ पर इंटर करते हैं जैसे कि आपको डाउट होगा कि यहाँ पर आपको कैमरा अगर लेके आते हैं तो आपको उसके चार्जेस अलग से पे करने पड़ें ऀसकूल टाइम में तो सबने ही टीपु सुल्तान की हिस्ट्री के बारे में पढ़े ही थे बढ़ते वक्त आपने ये भी सुना होगा जिसमें टीपु सुल्तान को टाइगर ओफ मैसूर के नाम से भी जाना जाता है टीपू सुल्टान के इस पैलेस को सुप का निवास भी कहा जाता है जिसे खुसियों का महल भी कहा जाता है इपु सुल्थान के मिर्थि के बाद ये पैलेस अब्डेटिस सरकार के हातों में चला गया था फिर उसके बाद अब ये पैलेस की देखवाल करनाटक सरकार कर रही है इस पैलेस के देश्ट बगल में आपको एक मंदिर भी देख़ने को मिलेगा तो आप वहाँ भी जा सकते हो मंदिर में बहुत ही खुबसूरत और बहुत बड़ा मंदिर है तो आप वहाँ भी जाके दर्शन कर सकते हैं नीचे आपको ग्राउंड फ्लोर में म्यूसियम भी देखने को मिलेगा जहाँ पर तीपु सुल्तान के चीजे रखी हुई है बट हम जब गए थे तो वह एरिया बंद था मेभी आप अगर उस टाइम जाए और खुला रहे तो आप वहाँ पर जरूर जाए क्योंकि वहाँ पर तीपु सुल्तान के चीजे रखी हुई है तो आप वह भी देख सकते हैं अगर आप इस चैनल पर नए आई हुए है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले और कमेंट करके जरूर बताए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में ओके बाई कि आपके घुझ अबब हुए है तो प्लीज बाईब और शेख सब्सक्राइब और शेख सकते हैं